दोस्तों, मैं अभी आपको एक डेटा दिखा रहा हूँ T टेन के स्कोरिंग सिस्टम से रिलेटेड। जैसा कि मैंने पिछला वीडियो बनाया था जो कि T10 के अपडेटेड स्कोरिंग सिस्टम के बारे में था, जिसमें मैंने आप सभी को बताया था कि जो strike rate है ना किसी भी बैट्समैन की, वो कितना ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी उसके गेम स्कोर के, और उसका गेम स्कोर आपके प्रॉफिट पे कितना ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, यह सभी आपको पता है, राइट। तो मैं अभी आपको एक लाइव मैच में दिखाता हूँ कि कितना ज़्यादा जो है इम्पैक्ट होता है strike rate of a batsman, right. देखो अभी ये मैच चल रहा है चेन्नई ब्रेव्स और नॉर्दर्न वॉरियर्स के बीच में, ठीक है। और अगर आप देखोगे एडम लीथ का, तो एडम लीथ का स्कोर देखोगे गेम स्कोर तो 78.50 है, राइट। और अभी देखो इन्होंने रन कितने बनाए, इन्होंने केवल और केवल 30 रन बनाए हैं। और अगर strike rate देखोगे तो 2.14 का है, राइट। 30 रन बनाए हैं और 2.14 का strike rate है और इनको पॉइंट्स मिला है 78। अब मैं आपको एक और डेटा दिखाता हूँ दोस्तों, देखना। जो अभी इससे पहले वाला मैच था उसका मैं आपको दिखाता हूँ। न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स और सैम आर्मी के बीच जो मैच था उसमें आप देखोगे यहाँ पे मोइन अली, ठीक है, मोइन, मोइन अली का देखोगे तो गेम स्कोर जो है सेवेंटी पॉइंट टू ज़ीरो आया हुआ है, राइट। अब मैं आपको दिखाता हूँ इनके स्कोर्स क्या हैं। तो इन्होंने फोर्टी टू रन्स बनाए थे दोस्तों। फोर्टी टू रन बनाने के बावजूद भी इनका जो गेम स्कोर है वो केवल और केवल 70 का है, है ना। और इनकी strike rate की अगर हम बात करें तो 1.68 की strike rate है, थोड़ी सी कम है अगर हम एडम लीथ से बात करें तो। एडम लीथ का मैंने आपको दिखाया था कि कितना है, आ, एक मिनट, तो एडम लीथ का हमने देखा कि 2.14 है, राइट। और मोइन अली का कितना था, 1.7 के आसपास था, और इनका 2.1 के आसपास है। तो करीब like forty zero point four four zero points का जो है डिफरेंस है। लेकिन वहीं आप देखो केवल और केवल 30 रन इन्होंने बनाए हैं, तो इनको तुरंत ही जो है 78 पॉइंट्स मिल गए, मतलब 8 पॉइंट ज़्यादा मिल गए 30 रन ही बनाने में। और वहीं मोइन अली का आप देखोगे, आ, फिर से मैं दिखाता हूँ, तो 70 पॉइंट्स। इवन एडम लीथ ने, ध्यान से देखो, इवन एडम लीथ ने 30 ही रन बनाए और उनकी गेम स्कोर हो गई 78। मोइन अली ने 42 रन बनाए, 12 रन ज़्यादा बनाए, टी, T10 के हिसाब से तो 12 रन बहुत हुआ, 42 रन बनाए, उसके बावजूद भी उनकी गेम स्कोर 70 की रही, यानी कि 8 पॉइंट अभी भी कम है। इवन मोइन अली ने ज़्यादा रन बनाए, राइट। तो केवल और केवल देखो strike rate का कितना ज़्यादा फ़र्क है। हालांकि ये भी चीज़ देखने वाली है कि अगर एडम लीथ आउट होते हैं तो साढ़े बारह पॉइंट जो है उनका डिडक्ट हो जाएगा। फिर भी साढ़े बारह पॉइंट अगर आप डिडक्ट भी कर दोगे तो भी आप देखोगे कहीं ना कहीं आ, करीब 68 के आसपास वो गेम स्कोर कर ही देंगे, जो कि ऑलमोस्ट मोइन अली के बराबर ही है। फिर भी देखो मैं आपको टोटल यही बताना चाह रहा था कि strike rate कितना ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है। तो ऐसे बैट्समैन को चूज़ करो जिनकी strike rate हमेशा ज़्यादा ही रहती है, जो बहुत तेज़ गति से खेलते हैं, राइट। वो यही मेरे कहने का पूरा मोटिव था। इवन चाहे वो T10 हो, चाहे वो T20 हो, चाहे वो ODI हो। अभी मेरे, मैंने जहाँ तक स्कोरिंग सिस्टम देखा है, अगर आपका प्लेयर का स्ट्राइक रेट अच्छा रहता है तो उससे आप काफ़ी अच्छा खासा जो मतलब आपके बैट्समैन का अगर स्ट्राइक रेट अच्छा रहता है तो उससे प्रॉफिट ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि उसका गेम स्कोर उतने तेज़ गति से मूव करेगा, राइट। मैंने आपको लाइव एग्जांपल भी दिखाया कि किस प्रकार से मोइन अली ने ज़्यादा रन भी बनाए फिर भी उनका गेम स्कोर कम है, जिसकी वजह से उनकी प्राइस की मूवमेंट भी कम हुई, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊं कि एडम लीथ अभी मैंने जब मैच कंटिन्यूस में देख रहा था तो उन्होंने मात्र पंद्रह या सोलह रन बनाए थे, लेकिन उनका गेम स्कोर सत्तर था। तो आप समझ सकते हो कि सोलह रन केवल बनाने के बाद उनका गेम स्कोर मोइन अली के बराबर चल रहा था, केवल सोलह रन बनाकर, और कहाँ मोइन अली ने फोर्टी टू रन बनाए थे। तो ये चीज़ आप ध्यान से समझो कि स्ट्राइक रेट कितना ज़्यादा इम्पैक्ट करता है T टेन में या टी ट्वेंटी में। तो उम्मीद करता हूँ कि आपसे इस, इस डेटा से आपको समझ में आया होगा कि स्ट्राइक रेट इम्पैक्ट करता है और किन प्लेयर को आप ट्रेड में लोगे जिनकी स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छी रहती है, जो कि काफ़ी तेज़ गति से रन बनाते हैं, चाहे वो बीस रन ही बनाए, लेकिन स्ट्राइक रेट अगर उनकी टू हंड्रेड अबव है, दो सौ से ऊपर की है, तो वो काफ़ी ज़्यादा आपको प्रॉफिट देने वाले हैं, राइट। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा, क्लियरली चीज़ें समझ में आई होंगी। ऐसे ही प्रॉफिटेबल वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। आने वाले दिनों में ऐसे सिक्सर से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस मैं आप अपडेट करता रहूँगा, पोस्ट करता रहूँगा, जहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल जो है नॉलेज मिलता रहेगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। देखने का धन्यवाद, जय हिंद।